हेलो फ्रेंड्स, तो पिछली वीडियो में हमने अपना बर्गर एप्लीकेशन का स्क्रीन टू का पूरा कोड कवर अप किया था, जो आपको राइट साइड में शो हो रहा है। और इस वीडियो में हम जो हमारी लास्ट स्क्रीन है स्क्रीन थ्री, उसको पूरा कोड करेंगे। तो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं, उससे पहले इंट्रो चला लेते हैं। तो चलिए अब हम स्क्रीन थ्री का कोड अपना स्टार्ट करते हैं। तो स्क्रीन थ्री में जाने के लिए हम क्या कर रहे थे, देखिए नीचे जो आपका लिस्ट व्यू बिल्डर था, अगर हम यहाँ किसी भी आइटम के ऊपर क्लिक करेंगे तो हम स्क्रीन थ्री में पहुंच जाएंगे। और जिस भी बर्गर के ऊपर हम क्लिक करेंगे उसकी इमेज और जो भी उसकी डिटेल्स है वो हम नेक्स्ट स्क्रीन में पास ऑन कर रहे थे मैप की हेल्प से। ये देखिए, ये हमने बनाया अपना मैप, ये रहा हमारा मैप। ओके, ये रही हमारी बर्गर थ्री स्क्रीन। तो चलिए इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं और चलते हैं स्क्रीन थ्री में। हमने ये किया टैप और अब हम पहुंच चुके हैं स्क्रीन थ्री में, जो हमारा ब्लैंक स्कैफोल्ड है। तो अब मैं आपको स्क्रीन थ्री के कोड पे ले चलता हूँ। तो ये रहा हमारा स्क्रीन थ्री का कोड। यहाँ हम क्या कर रहे हैं, हमने टॉप पे एक डिटेल्स नाम का मैप बनाया, इसमें हम सारी वैल्यू गेट कर रहे हैं। और हमें अगर कोई भी वैल्यू नीचे यूज करनी है तो हम लिखेंगे विजेट डॉट डिटेल्स और अपनी की का नाम। ओके, तो अब शुरू करते हैं स्क्रीन थ्री का कोड। पर उससे पहले चलते हैं पावर पॉइंट में और जो भी इस स्क्रीन को बनाने का कॉन्सेप्ट है वो पूरा डिस्कस कर लेते हैं। उसके बाद सिंपली यहाँ के सिंपल और इजी में कोड कर देंगे। तो चलते हैं पावर पॉइंट पे। तो देखिए ये थी हमारी स्क्रीन वन जिसको हमने वीडियो वन में कवर किया था, ये थी हमारी स्क्रीन टू जिसको हमने वीडियो टू में कवर किया था, और ये है हमारी स्क्रीन थ्री जिसको हम इस वीडियो में पूरा कंप्लीट करेंगे। तो चलते हैं स्लाइड फोर पे और जो भी इसका कॉन्सेप्ट है उसको डिस्कस करते हैं। तो अब हमने यहाँ पे अपना बॉडी विजिट के अंदर सबसे पहले तो अपना लिस्ट व्यू विजिट बनाया। अब हमने क्यों बनाया, क्योंकि यहाँ हमें विजिट्स को वर्टिकल फैशन में अलाइन करना था। ओके, अब इस लिस्ट व्यू विजिट के अंदर जो हमारा सबसे पहला विजिट है वो हमने बनाया अपना स्टैक विजिट। अब स्टैक विजिट हमने क्यों बनाया, ताकि हम एक विजिट के ऊपर दूसरा विजिट अलाइन कर पाए। ओके, अब हमारा स्टैक विजिट यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और यहाँ पे एंड हो रहा है। अब इसमें क्या हो रहा है, जो हमारा सबसे पहला चिल्ड्रन है स्टैक विजिट के अंदर वो ये हमारी इमेज विजिट जो आपको बैकग्राउंड में शो हो रही है। देन हमने क्या किया, अपनी एक और इमेज यूज करी है जो हम पिछले स्क्रीन से इस स्क्रीन में पास ऑन कर रहे थे, उसको यहाँ पे डिस्प्ले करा है। ओके, और जो स्टैक में हमारा थर्ड विजिट है वो आपको यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। देखिए हल्का सा आपको शो होगा ये टेक्स्ट विजिट, और यहाँ हमने एक आइकन विजिट यूज किया। ओके, तो हमारी यहाँ पे स्टैक ओवर हो गई। अब जो हमने पहला विजिट स्टैक में बनाया उसको कैसे बनाया, देखिए सबसे पहले हमने अपने कंटेनर की डेकोरेशन प्रॉपर्टी के अंदर ये इमेज पास ऑन कर दी और इस इमेज के ऊपर हमने अपना लीनियर ग्रेडियंट यूज किया है। तो हमने क्या किया, इस कंटेनर का जो चाइल्ड होता है उसमें एक और कंटेनर विजिट बनाया और उसमें अपना लीनियर ग्रेडियंट। अब लीनियर ग्रेडियंट में ऊपर वाला जो कलर है वो है हमारा ट्रांसपेरेंट और बाद वाला कलर है वो है हमारा व्हाइट। तो जो आपको ये इमेज दिखेगी टॉप पे तो आपको ये बैकग्राउंड इमेज शो होगी और नीचे आपको बैकग्राउंड इमेज शो नहीं होगी। ओके, तो इसीलिए हमने यूज किया लीनियर ग्रेडियंट को। उसके बाद इस इमेज को तो डायरेक्ट कंटेनर के अंदर प्लेस ऑन किया है ताकि आपको यहाँ पे ये इमेज शो अप हो जाए। देन हमारा लिस्ट व्यू विजिट के अंदर जो हमारा दूसरा विजिट है वहाँ पे हमने एक रो बनाई है। रो में सबसे पहले तो हमने आइकन बनाया, देन अपना टेक्स्ट लिखा है जो हम पिछली स्क्रीन से इस स्क्रीन में पास ऑन कर रहे थे, जो हमारी बर्गर की रेटिंग थी। ओके, देन ये रिव्यूज ये हमने हार्ड कोड कर दिया हर स्क्रीन के लिए।
उसके बाद हमने क्या किया, यहाँ पे दो टेक्स्ट विजिट और सिंपली यूज़ किए। ये हमारा Burger का नेम जो पिछली स्क्रीन से इस स्क्रीन में पास ऑन कर रहे थे। ओके, उसके बाद यहाँ पे थोड़ा ट्रिकी पार्ट है। यहाँ पे हमें क्या करना था, एक लिस्ट व्यू बिल्डर बनाना जिसकी स्क्रॉल डायरेक्शन हॉरिजॉन्टल होनी चाहिए। तो उसको बनाने के लिए हमने क्या किया, सबसे पहले हमने एक कंटेनर बनाया, उसकी एक हाइट डिफाइन करी है। अब हमने हाइट क्यों डिफाइन करी है, ताकि हमें ये पता चलना चाहिए कि कितने एरिया में हम अपना स्क्रॉल इफेक्ट हॉरिजॉन्टल चाहते हैं। ओके, उसके बाद जो इस कंटेनर का चाइल्ड था उसके अंदर हमने अपना list view builder pass on कर दिया। अभी इसकी दो प्रॉपर्टी पहले तो इंपॉर्टेंट है, पहला तो आइटम काउंट कि आपको यहाँ पे कितने आइटम्स शो कराने, ओके, और दूसरा आइटम बिल्डर कि आप यहाँ पे अपना यूआई पार्ट कैसा शो कराना चाहते हो। तो यूआई पार्ट में क्या है, देखिए हमें सिंपल यहाँ पे कॉलम चाहिए जिसमें हमारा ऊपर तो होगा इमेज विजिट और नीचे होगा हमारा टेक्स्ट विजिट। ओके, देन हमने यहाँ पे अपना टेक्स्ट लिखा है डिस्क्रिप्शन और ये टेक्स्ट हार्ड कोड कर दिया था। ओके, उसके बाद एक और टेक्स्ट है जहाँ पे आपको हंग्री लिखा है और लास्ट में हमने एक बटन बनाई है। अब ये बटन कैसे बनाई है, सबसे पहले तो कंटेनर लिया और उसकी जो डेकोरेशन प्रॉपर्टी है उसमें कलर दे दिया ऑरेंज और हमारा बॉर्डर रेडियस दे दिया ताकि आपके जितने भी इसके कॉर्नर्स हैं वो आपको राउंडेड शो। और जो इस कंटेनर की चाइल्ड प्रॉपर्टी होती है उसमें हमने अपना टेक्स्ट पास कर दिया ऑर्डर नाउ। ओके, तो ये था हमारा स्क्रीन थ्री का पूरा यूआई पार्ट। तो अब चलते हैं वीएस कोड में और इसको सिंपली एकदम कोड करते हैं। चलते हैं अपने वीएस कोड में। तो अब हमें यहाँ सबसे पहले तो अपने लिस्ट व्यू बनाना था बॉडी के अंदर, तो ये रहा हमारा लिस्ट व्यू विजिट, क्योंकि हमें यहाँ विजिट्स को वर्टिकल फैशन में अलाइन करना था। और जो लिस्ट व्यू के अंदर सबसे पहला विजिट था वो था हमारा स्टैक विजिट। तो इसको करते हैं अनकमेंट और यहाँ पे आपको एक एरर नीचे शो हो जाएगी क्योंकि स्टैक अभी हमारी खाली है। तो ये एरर आई है, कोई इशू की बात नहीं। इसमें जो हमारा सबसे पहला विजिट था वो था हमारा बैकग्राउंड की इमेज जिसमें लीनियर ग्रेडियंट अप्लाई था। तो इसको करते हैं अनकमेंट और यहाँ पे आपको इमेज शो होगी लीनियर ग्रेडियंट के साथ, ये देखिए, ठीक है। अब इसको बनाने के लिए हमने क्या किया, देखिए सबसे पहले तो हमने एक कंटेनर बनाया, उसकी डेकोरेशन प्रॉपर्टी में अपनी इमेज पास ऑन कर दिया जो अपनी बैकग्राउंड में लगी हुई है। और अगर मान लीजिए जो हमने इसका चाइल्ड दिया है उसको मैं करता हूँ कमेंट आउट, तो आपको ये इमेज पूरी शो अप होगी। ये देखिए, तो ये थी हमारी कंप्लीट इमेज। अब इसको हमें ग्रेडियंट देना था टॉप से बॉटम की तरफ, तो जो इस कंटेनर का चाइल्ड था उसको हमने एक और कंटेनर विजिट बनाया और उसमें अपना लीनियर ग्रेडियंट पास किया, ये देखिए। और ग्रेडियंट में हमें कलर है, सबसे पहले तो वाइट विद ओपेसिटी 0.6 और दूसरा है हमारा कलर पूरा वाइट। तो इसको मैं सेव करूंगा। अब यहाँ पे लीनियर ग्रेडियंट शो अप हो जाएगा, ये देखिए। और जो इसकी बिगिन प्रॉपर्टी होती है उसको हमने कर दिया है अलाइनमेंट डॉट टॉप सेंटर, और जो इसकी एंड प्रॉपर्टी होती है वो हमने कर दिया है alignment dot bottom centre. Okay, तो आपका ग्रेडियंट यहाँ टॉप से स्टार्ट होगा और यहाँ बॉटम पे एंड होगा। ओके, तो ये था हमारा स्टैक में सबसे पहला विजिट। उसके बाद हमें यहाँ पे वो इमेज डिस्प्ले करानी थी जो हम पिछली स्क्रीन से इस स्क्रीन में पास ऑन कर रहे थे। तो ये रहा उसका कोड। तो इस कोड को करते हैं अनकमेंट, तो यहाँ पे आपको इमेज शो अप हो जाएगी, ये देखिए, ठीक है। तो इसको बनाने के लिए क्या किया, सिंपली हमने यहाँ पे अपना कंटेनर विजिट बनाया और जो हमने इमेज यूज करी है वो थी widget dot details of image. तो यहाँ पे विजिट डॉट डिटेल्स और हमने अपनी की का नाम दिया है, तो हम इसको यूज कर रहे थे यहाँ देखिए टॉप से। तो ये रहा वाला मैप जो पिछले स्क्रीन से आई हुई वैल्यू होल्ड करता है। तो इसके अंदर हम लिखेंगे विजिट डॉट डिटेल्स और अपनी की का नाम, तो यहाँ पे जो भी उसकी वैल्यू होगी वो हम यूज कर पाएंगे। ओके, उसके बाद इस टैग के अंदर हमें एक रो बनानी थी, उसके अंदर हमें आइकन और अपना टेक्स्ट यूज करना था। तो ये देखिए यहाँ पे दो आइकन्स यूज करने थे और एक टेक्स्ट। तो हमने क्या किया, सबसे पहले तो अपने हमने रो विजिट बनाया और रो विजिट के अंदर सबसे पहले हमने आइकन पास किया, देन अपना टेक्स्ट एंड देन दोबारा से आइकन। तो आइकन जो हमने यूज किया है वो एरो बैक, फिर हमारा फेवरेट्स का आइकन। तो हमारा स्टैक विजिट तो पूरा कंप्लीट हो गया। ओके, ओके, उसके बाद हमें क्या करना था, अपना एक रो विजिट बनाना था जिसमें हम अपनी रेटिंग और रिव्यू शो कर रहे थे। तो इस कोड को करते हैं अनकमेंट, यहाँ पे आपको विजिट शो हो जाएगा। ओके, तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले तो हमने अपना रो विजिट बनाया और उसके अंदर अपने चारों विजिट पास ऑन कर दिए। पहला तो हमारा आइकन विजिट, तो यहाँ पे आपको स्टार आइकन दिख रहा है। उसके बाद जो हमारी रेटिंग थी वो स्टोर थी विजिट डॉट डिटेल्स और रेटिंग की के अंदर। उसके बाद हमने यहाँ पे एक साइज बॉक्स बनाया ताकि जो हमारी रेटिंग है और जो हमने 221 रिव्यूज लिखे हैं इसके बीच में हमें थोड़ा सा स्पेस मिल जाए। ओके, उसके बाद जो हमारे रिव्यूज थे वो हमने टेक्स्ट विजिट बना के पास ऑन कर दिए और हमने इसकी स्टाइलिंग करी है colours dot black with opacity zero point five, font size eighteen and font weight font weight dot W three hundred. Okay, इसके बाद हमें क्या करना था, जो भी हमारा बर्गर था उसका हमें नेम शो अप करना था। यहाँ पे आपको अपने बर्गर का नेम शो अप हो जाएगा, ये देखिए। तो हमारी की क्या थी, विजिट डॉट डिटेल्स और की थी हमारी नेम। उसके अंदर हमारा महाराजा मैकी जो भी हमारे बर्गर का नाम था वो स्टोर था। अब इस टेक्स्ट की स्टाइलिंग देख लेते हैं। तो ये देखिए इसका कलर है colours dot black with opacity zero point nine, font size twenty six and font weight font weight dot W six hundred. अब हमें क्या करना था, यहाँ पे एक लिस्ट व्यू बिल्डर बनाना था जिसकी स्क्रॉल डायरेक्शन हमें हॉरिजॉन्टल करनी थी, लेकिन उसके ऊपर हम एक टेक्स्ट लिख रहे थे टेस्ट लाइक, तो यहाँ पे आपको टेक्स्ट शो हो जाएगा। तो ये टेक्स्ट एकदम सिंपल है। तो अब उस वाले कोड को अनकमेंट करते हैं जहाँ पे एक लिस्ट व्यू बिल्डर है। तो इस कोड को करते हैं अनकमेंट और आपका लिस्ट व्यू बिल्डर आपको शो हो जाएगा। तो इसको करते हैं अनकमेंट then save. तो यहाँ पे एक लिस्ट व्यू बिल्डर दिखेगा जिसकी स्क्रॉल डायरेक्शन हॉरिजॉन्टल है, ये देखिए, ठीक है। तो इसको बनाने के लिए हमने क्या किया, सबसे पहले जो हमारा लिस्ट व्यू बिल्डर था उसको हमने कंटेनर विजिट के अंदर रैप किया और एक हाइट डिफाइन करी। अब ये हमने हाइट क्यों बनाई है, ताकि हमें ये पता चलना चाहिए कि कितने एरिया में हम अपनी स्क्रॉल डायरेक्शन हॉरिजॉन्टल चाहते हैं। उसके बाद जो लिस्ट व्यू बिल्डर था उसका श्रिंक रैप कर दिया हमने यहाँ पे ट्रू, और ये स्क्रॉल डायरेक्शन ये थी इसकी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, ये बाय डिफॉल्ट होती है एक्सिस डॉट वर्टिकल, हमें इन्हें सेट करना पड़ता है axis dot horizontal. Okay, then हमने क्या किया, इसका जो फिजिक्स था उसको हमने कर दिया बाउंसिंग स्क्रॉल फिजिक्स, और यहाँ पे जो आइटम काउंट है वो है हमारी टॉपिक्स डॉट लेंथ। अब टॉपिक्स क्या है, देखिए टॉप पे हमने लिस्ट बना रखी है, ये रही हमारी टॉपिक्स की लिस्ट और ये रही टॉपिक्स इमेज। तो जो टॉप पे आपको ये इमेज दिख रही है वो यहाँ से आ रही है टॉपिक इमेज लिस्ट से, और जो नीचे आपको नेम शो हो रहा है वो आ रहा है हमारा टॉपिक्स लिस्ट से। ओके, तो हम इन दोनों लिस्ट को यूज कर रहे हैं नीचे अपने लिस्ट व्यू डॉट बिल्डर के अंदर। तो हम थोड़ा स्लाइड डाउन करते हैं, तो ये देखिए, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना था, आइटम बिल्डर, कि हमें अपना यूआई पार्ट कैसा शो कराना है। तो इसको बनाने के लिए हमने क्या किया है, सबसे पहले तो अपना कंटेनर विजिट बनाया और उसको एक डेकोरेशन प्रोवाइड करिए जो यहाँ आपको बैकग्राउंड में कलर शो हो रहा है। तो हमने इसका कलर दिया है colours dot grey with opacity zero point five और बॉर्डर रेडियस दिया बॉर्डर रेडियस डॉट सर्कुलर 8। उसके बाद हमने इसे रैप किया अपने कार्ड विजिट के अंदर ताकि हमें यहाँ पे थोड़ी सी एलिवेशन मिल जाए। ओके, फिर जो हमारा कंटेनर था उसका चाइल्ड था, हमने उसको बनाया कॉलम विजिट। हमने कॉलम विजिट क्यों यूज करना है, क्योंकि हमें यहाँ पे दो विजिट्स को वर्टिकल फैशन में अलाइन करना था। तो जो हमारा पहला विजिट था वो था सर्कल अवतार विजिट। इसमें हमने अपनी इमेज पास ऑन कर दिया। यहाँ देखिए बैकग्राउंड इमेज जो प्रॉपर्टी होती है उसमें हमने एसेट इमेज और topics image of index. Okay, उसके बाद जो इसका रेडियस था वो दे दिया हमने यहाँ पे 20, और जो इस सर्कल अवतार का बैकग्राउंड कलर है वो दे दिया हमने कलर्स डॉट ट्रांसपेरेंट। देन हमने यहाँ पे अपना टेक्स्ट विजिट यूज किया जो आपको नीचे यहाँ पे टेक्स्ट शो हो रहा है। ओके, देन हमें क्या करना था, नीचे डिस्क्रिप्शन शो कराना था। तो ये रही हमारी डिस्क्रिप्शन के पहले की लाइन, तो इसको करते हैं सेव। यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन शो हो जाएगा, ये देखिए। ओके, जो अब आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन टेक्स्ट दिख रहा है ये रहा उसका कोड। हमने क्या किया, सिंपली टेक्स्ट यूज किया और उसमें अपना टेक्स्ट डिस्क्रिप्शन पास ऑन कर दिया। ओके, फिर जो हमें नीचे आपको ये डिस्क्रिप्शन शो अप हो रहा है, ये हमने टॉप पे वेरिएबल में स्टोर करा के रखा था। ये देखिए, ये हमारा DESC वेरिएबल था जिसके अंदर हमने ये पूरा डिस्क्रिप्शन स्टोर कराया था और इस वेरिएबल को सिंपली हमने नीचे यूज अप कर लिया। तो चलते हैं नीचे, ये देखिए यहाँ पे वो वेरिएबल जिसको हमने यूज़ किया अपने डिस्क्रिप्शन के लिए। उसके बाद हमें एक और टेक्स्ट यूज़ करना था सेंटर में, जो हमारा टेक्स्ट था उसको हमने सेंटर विजिट के अंदर रैप कर दिया। तो ये हमारा जो हंग्री टेक्स्ट था वो हमारा आ गया सेंटर में। देन हमें क्या करना था, नीचे एक विजिट बनाना था जिसमें लिखा था ऑर्डर नाउ। तो इस कोड को करते हैं अनकमेंट देन सेव। तो यहाँ पे आपको ऑर्डर नाउ शो हो जाएगा जब हम इसे थोड़ा स्लाइड करेंगे, ये देखिए, ठीक है। तो इसको बनाने के लिए हमने क्या किया, अपने कंटेनर विजिट की जो डेकोरेशन प्रॉपर्टी थी उसमें हमने कलर्स दिया ऑरेंज और हमने दिया अपना बॉर्डर रेडियस, ताकि जो भी हमारा कंटेनर है उसके जो कॉर्नर्स हैं वो थोड़े से राउंडेड हो जाए। और जो हमारा टेक्स्ट था ऑर्डर नाउ उसको हमने टेक्स्ट विजिट के अंदर लिखा और उसको रैप कर दिया सेंटर विजिट के अंदर। ओके, देन लास्ट में हमें एक और टेक्स्ट यूज़ करना था तो उसको हमने सिंपली अपने टेक्स्ट विजिट के अंदर प्लेस ऑन कर दिया। पर यहाँ पे एक चीज़ रह गई, जो टॉप पे हमने हीरो विजिट छोड़ दिया था। तो अब चलते हैं टॉप पे और स्टैक के अंदर जो हमारा विजिट था उसको हमने रैप किया था हीरो विजिट के अंदर। तो ये रहा हमारा विजिट, ये देखिए हीरो विजिट। अब हम क्या कर रहे हैं, इस इमेज और जिस इमेज पे हमने पिछले स्क्रीन में क्लिक किया उस पर हम एक ट्रांजिशन चाहते थे। तो मान लीजिए हम जब इसको बैक करेंगे तो आपको यहाँ पे ट्रांजिशन शो होगा, ये देखिए, ठीक है। मान लीजिए हम इस बर्गर के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे आपको एक ट्रांजिशन शो हो रहा है इमेज पे। तो इसको अचीव करने के लिए हम क्या करेंगे, जहाँ पे भी हमने इमेज यूज करी है उन दोनों को हम रैप करेंगे हीरो विजिट के अंदर। तो ये देखिए ये रहा हमारा स्क्रीन थ्री का कोड जिसमें हमने हीरो विजिट यूज किया और अपना टैग पास ऑन कर दिया। अब टैग क्या है यहाँ पे, widget dot details of image. और जो हमारी स्क्रीन टू थी ये देखिए यहाँ पे हम यूज कर रहे थे, ये रहा हीरो विजिट। यहाँ पे टैग क्या है, इमेजेस ऑफ इंडेक्स। तो अगर मान लीजिए इमेज जीरो होगा तो यहाँ पे इमेज ऑफ जीरो की वैल्यू आएगी, और जो हम पास ऑन कर रहे हैं तो सेम यहाँ पे पास कर रहे हैं। अगर इंडेक्स जीरो है तो यहाँ पे जो वैल्यू जा रही है वो इमेज ऑफ जीरो जा रही है। तो दोनों जगह हमारा टैग सेम हो गया, इसीलिए हमें यहाँ पे एक एनिमेशन शो हो रहा है। ओके, तो अब इस एप्लीकेशन को एकदम स्टार्ट से देखते हैं। तो ये देखिए ये रही हमारी फर्स्ट स्क्रीन, जिस पे हम नीचे अगर क्लिक करेंगे तो हम अपने नेक्स्ट स्क्रीन में जा रहे थे। यहाँ पे हमने दो लिस्ट व्यू बिल्डर बनाए थे, पहला तो ये वाला और दूसरा ये वाला। और अगर हम यहाँ किसी भी बर्गर के ऊपर क्लिक करेंगे तो इमेज और जो भी उसकी डिटेल्स है वो नेक्स्ट पेज पे हम भेज रहे थे अपने मैप के अंदर। तो इस पर क्लिक करते हैं तो ये देखिए हमारी इमेज और जो भी उसकी डिटेल्स थी वो इस पेज में हमने सेंड कर दी। तो ये रही हमारी स्क्रीन थ्री पूरी कंप्लीट। ओके, और जो भी इमेजेस हमने इसमें यूज़ करी है वो सारी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दे रहा हूँ, ताकि आपका इमेजेस ढूंढने में ज़रा सा भी टाइम वेस्ट ना हो। आप सीधे कोड को ईजी और सिंपल वे में समझ पाओ। और इसका कोड मैं आपको नहीं प्रोवाइड करूंगा, ताकि जितनी बार आप इस कोड की प्रैक्टिस करोगे उतनी बार आपके लिए चीज़ें और ईजी होती चली जाएंगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ मैंने आपकी नॉलेज में थोड़ी बहुत भी वैल्यू एडअप करी होगी। तो अगर आपकी इनसे थोड़ी बहुत भी हेल्प हुई है तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर देना, इससे मेरी हेल्प हो जाएगी। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए फ्रेंड्स।